जी फ्रेंड, अगर आप लोगों ने हमारे से Pocket scale परचेज़ किया है या अगर आप परचेज़ करना चाह रहे हैं तो इस वीडियो में आप लोगों को Pocket scale की UnBoxing भी करूंगा और इसकी जो है accuracy मैं आपको चेक करवाऊंगा कि 200 ग्राम हम रखते हैं तो हमें क्या शो करता है। उसके अलावा 100 ग्राम, 50 ग्राम, 20 ग्राम और 10 ग्राम और मिलीग्राम भी रख के मैं इसके ऊपर चेक कराऊंगा कि इसकी accuracy कैसी है। उसके अलावा मैं आप लोगों को Pocket scale के मुतालिक कंप्लीट डिटेल में बात करूंगा, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक मुकम्मल देखते रहिएगा।
तो UnBoxing जो है सिंपल, हमने जब इसको ओपन करेंगे तो आप ये देखेंगे इसके अंदर से दो ये सेल हैं, ये बिल्कुल हम फ्री में जो है सेल साथ देंगे आपको। उसके अलावा जो है अगर हम इसको ओपन करते हैं तो ये शॉपर के अंदर जो है ये ए, Pocket scale है। तो ये Pocket scale यानी सिंपल अगर आप इसको ओपन करेंगे और अगर ऐसे ऑन करेंगे तो ये ऑन नहीं होगा। ये आपने सबसे पहले सेल लगाना है। इसके अलावा मैं आपको बताता चलूँगा इसके अंदर से एक सिंपल मैनुअल भी निकलता है। अगर आप ये देखेंगे मैनुअल इसका, तो मैनुअल के ऊपर हमने पूरी एक वीडियो बनाई हुई है जिसमें हम लोगों ने आपको बताया हुआ है कि इसमें काउंटिंग फंक्शन किस तरीके से ऑपरेट होता है, इसकी calibration आप किस तरीके से कर सकते हैं, उसके अलावा इसमें कौन कौन से यूनिट्स हैं। तो ये कंप्लीट डिटेल जो है मैनुअल के ऊपर हमने बताई हुई है। इसकी कंप्लीट ऑपरेट यानी ऑपरेट करने का तरीका ए, वो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि आप ये सारे फंक्शन जो हैं वो कंप्लीट डिटेल अगर आप लोगों ने सर्च करना है pocket scale by Care International Scale, pocket scale guide by Care International Scale, तो वो वीडियो मिल जाएगी। अगर आप लोगों ने calibration की वीडियो देखनी है तो आप लोग देख सकते हैं pocket scale calibration by Care International Scale, तो उसकी भी आ जाएगी। मैं डिस्क्रिप्शन में भी जो है उसका लिंक आपको भेज दूंगा। तो ये सिंपल इसका मैनुअल आ गया, ये इसके सेल आ गए। सेल डालने का तरीका क्या है, ये इसका यानी बॉक्स है, बॉक्स भी हम साइड में रख देते हैं इसका, ताकि आप लोगों को पता लगता जाए कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। अब हम सिंपल इसका जो है ए, सबसे पहले हमने सेल डालना है। तो सेल डालने के लिए हमने सिंपल इसको बैक कवर को इसको ओपन करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर ये प्लस और माइनस का यानी साइन है। जो माइनस का साइन होता है वो हमेशा जहाँ पे स्प्रिंग लगा होता है वहाँ पर आपने लगाना होता है। तो ये माइनस का साइन जो है मैं यहाँ पे स्प्रिंग वाली साइड पे लगा के इसको प्रेस कर देता हूँ, और इसी तरीके से ये जो माइनस का साइन है ये स्प्रिंग वाली साइड पर लगा कर मैं इसको यहाँ से इसका कवर जो है मैं बंद कर देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि ये इस टाइम जो है ये हो गया। इसको एक दफ़ा ऑफ़ करना है हमने, और ऑफ़ करके हमने दोबारा इसको एक दफ़ा ऑन कर देंगे। तो ये इसको एक दफ़ा दोबारा हम ऑन करते हैं तो ये आप देख सकते हैं इसके ऊपर ज़ीरो ज़ीरो आ गया है। तो जब ज़ीरो ज़ीरो आ जाए तो अब हम यहाँ पर इसकी accuracy चेक करते हैं क्या इसकी accuracy हंड्रेड परसेंट है या नहीं। तो सबसे पहले जो है हम वन ग्राम जो है, ये हमारे पास वन ग्राम का डेड वेट है, वो वन ग्राम मैं जो है इसके ऊपर रख देता हूँ। तो आप ये देख सकते हैं वन ग्राम हमें बिल्कुल एक्यूरेट दे रहा है। तो ये वन ग्राम के बाद मेरे पास टू ग्राम का भी है, ये 2 ग्राम मैंने इसके ऊपर रखा है तो आप देख सकते हैं 2 ग्राम भी हमें बिल्कुल एक्यूरेट दे रहा है। उसके बाद मेरे पास 5 ग्राम का ये है, ये आगे मिलीग्राम भी शो कर रहा है। अगर ज़रा सी हवा भी होगी तो ये आगे हल्की सी फूक से भी वज़न ये शो करेगा। तो ये 5 ग्राम का है, तो आप ये देख सकते हैं 5 ग्राम भी बिल्कुल हमें एक्यूरेट वेट शो कर रहा है। तो अब हम 10 ग्राम का इसके ऊपर रखते हैं। ये 10 ग्राम का डेड वेट है हमारे पास, 10 ग्राम का मैं ऊपर रखता हूँ। ये 10 ग्राम भी हमें बिल्कुल 100% एक्यूरेट दे रहा है। हालांकि इसकी अभी हमने ना कोई calibration की है, अभी हमने सिंपल इसके अंदर से निकाला है। तो ये हमारे पास अब जो डेड वेट है 20 ग्राम का है, ये आप देख सकते हैं 20 ग्राम का डेड वेट है। 20 ग्राम का हम डेड वेट प्लेटफॉर्म इसके ऊपर Scale के ऊपर रखते हैं तो ये भी हमें बिल्कुल यानी 1 मिली जो है उसमें ये डेड वेट का भी अक्सर फ़र्क होता है, तो ये बिल्कुल हमें एक्यूरेट ही बता रहा है। बिल्कुल हमें ये आप देख सकते हैं बिल्कुल 100% एक्यूरेट एक्यूरेसी इसकी बहुत ज़बरदस्त है। तो उसके बाद हम इसके पास इसके ऊपर हम ये 50 ग्राम वाला है, 50 ग्राम हम ऊपर रख देते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि 50 ग्राम भी जो है वो भी हमें 100% एक्यूरे-, एक्यूरेसी ये हमें दे रहा है। तो उसके बाद हमारे पास ये 100 ग्राम का है, ये 100 ग्राम वाला हमारे पास है, तो 100 ग्राम वाला भी हम उसके ऊपर रख देते हैं। तो नाइन, ए, नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन और बिल्कुल ये हमें 100 जो है 100 ग्राम बिल्कुल हमें एक्यूरेट हमें दे रहा है। तो इसके बाद हमारे पास 200 ग्राम का है, 200 ग्राम का है, ये आप देख सकते हैं, वो भी हम ऊपर रख के चेक कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं 200 ग्राम जो है वो भी हमें बिल्कुल एक्यूरेट, यानी इसके 200 ग्राम से मामूली सा भी ये ऊपर होगा तो ये हमें ओवरलोड शो कर देगा। ये आप देख सकते हैं मामूली सा भी अगर ऊपर होगा तो ये ओवरलोड OL शो कर रहा है। OL का मतलब है ये इस टाइम जो है, ये जो इस टाइम है 200 इसकी टोटल कैपेसिटी है, तो 200 तक भी हमें ये बता रहा है और उसके बाद जो है 200 से कुछ ग्राम मिलीग्राम ऊपर हमें बता रहा है। ये देखें 200 ग्राम तक हमें बता रहा है, लेकिन अगर आप इसकी calibration करना चाहते हैं 200 ग्राम के ऊपर भी ये ज़ीरो भी ऑटो हो रहा है और 200 क्योंकि इसकी फुल कैपेसिटी तक हम जा रहे हैं इसकी वजह से ये हमें वो थोड़ा सा कर रहा है। तो ये आप देख सकते हैं 200 ग्राम भी हमें बिल्कुल एक्यूरेट, क्योंकि ये मैं बोल रहा हूँ थोड़ा नज़दीक आके बोल रहा हूँ तो जिसकी वजह से ये हमें हवा का वज़न भी हमें बता रहा है। तो अगर मैं इसके ऊपर फ़र्ज़ करें ये फूक मारता हूँ, ये देखें जैसे, तो ये आप देख रहे हैं फूक का वज़न भी हमें कितना ज़्यादा, ये देखें वो मिलीग्राम में हमें फूक के ऊपर भी वज़न हमें ये बता रहा है। तो ये आप देख सकते हैं कि इसकी एक्यूरेसी कितनी अच्छी है। अगर आप लोगों ने ये Scale परचेज़ करना है तो ऊपर हमारा नंबर दिया गया है, आप लोग अच्छी कीमत में हमारे से परचेज़ कर सकते हैं। ए, जी फ्रेंड, उसके अलावा अगर आप लोगों को इसके मुतालिक इसमें क्या क्या फंक्शन है तो ये सिंपल आप ये देख सकते हैं pocket scale operation guide by Care International. अगर आप सर्च Youtube पे करेंगे तो ये यूज़र गाइड आ जाएगी। ये यूज़र गाइड के अंदर हमने कंप्लीट सारा बताया हुआ है कि इसके अंदर क्या क्या ऑप्शन हैं, टीयर फंक्शन किस तरीके से इस्तेमाल होता है, काउंटिंग फंक्शन किस तरीके से इस्तेमाल होता है, उसके अलावा इसमें ए, ए, क्या कहते हैं इसकी टोटल रेंज कितनी है, calibration कैसे होते हैं और ये कंप्लीट ऑल टू ऑल जो है डिटेल हमने ये इस वीडियोस में बताया हुआ है। और अगर आप लोगों ने इसकी calibration करनी है तो Youtube पे आप सर्च कर सकते हैं pocket scale calibration by Care International Scale। अगर ये आप सर्च करेंगे तो आप इसकी भी calibration आपकी यहाँ पे मिल जाएगी। ये आप देख सकते हैं, ये वीडियो अगर आप देखेंगे तो इसमें Pocket Scale की कंप्लीट calibration जो है वो हम लोगों ने बताई हुई है। तो अगर आप लोगों को इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स करके हमारे से पूछ सकते हैं। अगर आप लोगों को कोई चीज़ समझ ना लगी हो तो आप हमारे से राब्ता कर सकते हैं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ। Thanks for watching.